नमस्कार दोस्तों, ReEducation IAS academy में आप सभी लोगों का स्वागत है। UPSSSC के द्वारा आयोजित होने वाले इस पीईटी परीक्षा के आंसर की जारी कर दिए गए हैं, लेकिन मास्टर की के रूप में जारी करने के कारण से अन्य सभी सीरीज के आंसर मिलान करने में समस्या हो रही है। इस बात को ध्यान में रखते हुए हम लोग सभी जो है सीरीज के आंसर की की व्याख्या सहित आंसर की अपलोड करने का प्रयास कर रहे हैं। तो इसमें हम लोग सेकेंड सीरीज के सेकेंड शिफ्ट के ए का आंसर आप लोगों को दिया जा चुका है, तो बुकलेट बी का आंसर हम व्याख्या सहित आप लोगों के लिए अपलोड कर रहे हैं। तो आइए हम लोग इसे एक एक करके जो है देखते हैं। इसमें हम प्रश्न संख्या एक को जो है देख रहे हैं। प्रश्न संख्या एक को हल करते हैं और देखते हैं कि इसका क्या आंसर होता है। तो प्रश्न संख्या एक, सोमवार को डी द्वारा बेची गई वस्तु शनिवार को सी द्वारा बेची गई बेची गई वस्तु का कितना प्रतिशत था? तो इसका सही आंसर बी होगा, यानी कि चौवालीस दशमलव चार चार प्रतिशत। तो विकल्प संख्या ए का जो है एक प्रश्न संख्या ए का विकल्प बी जो है सही उत्तर होगा। और दूसरा प्रश्न हम लोग देखेंगे कि बी सी डी द्वारा क्रमशः सोमवार, मंगलवार और शनिवार को बेची गई वस्तुओं का जो औसत है, तो इसमें दूसरे में जो डी होगा यानी कि चौवालीस दशमलव तीन तीन। तीसरा प्रश्न जो है, चार दिनों में डी वस्तु की बिक्री तुलना में बी वस्तु की बिक्री के कितने प्रतिशत की जो वृद्धि आई है, तो विकल्प संख्या ए यहाँ पर सही होगा, यानी कि अट्ठाईस दशमलव तीन प्रतिशत। सोमवार को बेची गई वस्तु की औसत और शुक्रवार को बेची गई वस्तु के औसत के मध्य कितना अंतर है, ये विकल्प संख्या बी यानी कि पाँच दशमलव दो पाँच प्रतिशत है। अगला है, मंगलवार को ए द्वारा बेची गई वस्तु और शनिवार को सी द्वारा बेची गई वस्तु का औसत वस्तु का अनुपात क्या था, तो ये अनुपात जो है सी यानी कि सात दशमलव नौ प्रतिशत है। अगला सवाल हम लोग देखेंगे कि ये जो कि छः से लेकर के दस क्वेश्चन नंबर पाँच प्रश्न जो है वो तालिका और सारणी पर आधारित है, इसे ध्यान में रखना है। यद्यपि इसे व्याख्या सहित आप लोग स्वयं हल करेंगे, लेकिन यहाँ पर आंसर को आप लोगों को सही तरीके से बताया जा रहा है कि प्रश्न संख्या छः में जो है 2013 से 17 के मध्य उत्पादन में लगातार वृद्धि की गई है। वृद्धि ये जो बाजरा विकल्प संख्या ए यहाँ पर सही उत्तर होगा। साथ में है 2010-11 से 2016-17 की अवधि के मध्य आलू का औसत उत्पादन कितना था, तो ये जो है विकल्प संख्या सी यानी दो सौ तिरानवे दशमलव आठ छः टन था। 2016-17 के मध्य इनमें से किस फसल के उत्पादन में पिछले वर्ष की तुलना में गिरावट आई है, तो ये जो है इसका चावल सही उत्तर होगा। आलू का उत्पादन 15-16 में 10-11 का अंदाजन कितना गुना, यानी कि पाँच वर्ष बाद कितना गुना की वृद्धि हुई अप्रॉक्सीमेट, तो 1.9 यानी कि विकल्प ए इसका सही उत्तर होगा।
अगला है कि गेहूं उत्पादन में किस वर्ष के दौरान गिरावट दिखाई पड़ी है? तो गेहूं के उत्पादन में किस वर्ष में दौरान गिरावट दिखाई पड़ी? तो ये जो है तेरह और चौदह के बीच में जो है गिरावट दर्ज की गई है। अगले सवाल को हम लोग इसी क्रम में देखेंगे कि सिराजुद्दौला किस युद्ध में अंग्रेजों से परास्त हुआ? तो ये जो है प्लासी का युद्ध है जो कि सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी में लड़ा गया था। अगला सवाल है हड़प नीति का बारह में जो है हड़प नीति का कट्टर जो है समर्थक, हड़प नीति का कट्टर समर्थक कौन था? तो लॉर्ड डलहौजी, विकल्प सी यहाँ पे सही उत्तर होगा। तेरह में भारतीय इतिहास में धन्वंतरी यानी कि चिकित्सक थे, तो जाहिर सी बात चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के सभा को शोभित करने वाले प्रसिद्ध चिकित्सक, विकल्प संख्या सी इसका सही उत्तर होगा। अगला है कि निम्नलिखित जो है किस क्रम में भारत आए हैं? टॉमस रो आधुनिक भारत में जो है आए थे और ये सत्रहवीं शताब्दी में, फाह्यान जो है चौथी शताब्दी में, और ह्वेनसांग यानी कि हर्षवर्धन के समय में, हा से ह्वेनसांग, हा से हर्षवर्धन छठी सतवीं शताब्दी में आए थे। तो इसका जो विकल्प होगा दो तीन एक, दो तीन और एक होगा, तो विकल्प संख्या बी इसका जो है सही उत्तर होगा। फाह्यान सबसे पहले, ह्वेनसांग उसके बाद और टॉमस रो सबसे बाद में जो है आए थे। अगला साइमन कमीशन किस वर्ष जो है भारत में आया? तो साइमन कमीशन उन्नीस सौ अट्ठाईस ईस्वी में। साइमन कमीशन में कोई भारतीय नहीं थे, श्वेत कमीशन भी कहा गया। भारत के द्वारा इसका लगातार विरोध भी किया गया। ये भारत में जो है यहाँ की स्थिति की समीक्षा करने के लिए आया था और इसकी रिपोर्ट पर जो है आगे की गतिविधियां निर्धारित थी। तो चूंकि भारत के कोई सदस्य इसमें सम्मिलित नहीं थे इसलिए भारत की तरफ से इसका विरोध किया गया था। अगला है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस द्वारा किस अधिवेशन में ऐतिहासिक पूर्ण साम्राज्य, तो लाहौर अधिवेशन में उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में जो कि रावी नदी के तट पर आयोजित हुआ था, विकल्प संख्या सी इसका सही उत्तर है। निम्नलिखित में इससे मिलान कीजिए। Indian National Army Subhash Chandra Bose यानी कि ए में टू, गदर पार्टी लाला हरदयाल टू में one, Mitra Mela V D Savarkar, Home Rule League Annie Besant, यानी कि दो एक तीन चार, दो एक तीन चार विकल्प संख्या सी इसका जो है सही उत्तर होगा, दो एक तीन चार। अगला है मौर्य काल में विवरण करने वाली इंडिका मेगास्थनीज, ये बहुत ही प्रचलित बुक है, इसको तो किसी तरीके से गलत भी नहीं होना चाहिए। तो इंडिका के लेखक जो है मेगास्थनीज, विकल्प संख्या डी इसका सही उत्तर होगा। अगला सवाल हम लोग देखेंगे कि कौन से क्रांतिकारी संगठन काकोरी षड्यंत्र केस में शामिल था? हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन, और यही संस्था जो हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन के रूप में जो भगत सिंह इत्यादि से जो जुड़े हुए थे, तो विकल्प ए यहाँ पे सही उत्तर होगा। नागार्जुन सागर बांध किस नदी पर बना हुआ है? नागार्जुन सागर बांध किस नदी पर बना हुआ है? तो नागार्जुन सागर बांध में आधा राह यहाँ पे है और कृष्णा में भी जो है अर्ध राह है, तो इसको ध्यान में रखेंगे तो ये जो है याद करने में आसानी होगी। विकल्प संख्या सी इसका सही उत्तर है। माउंट एवरेस्ट पर प्रथम बार चढ़ाई उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी, विकल्प संख्या सी इसका सही उत्तर है। अगला बाईस निम्न में से किसने महात्मा गांधी के खिलाफ आंदोलन जुड़ने का विरोध किया? मोहम्मद अली जिन्ना, यानी कि विकल्प बी इसका सही उत्तर होगा। भिलाई इस्पात संयंत्र के लौह अयस्क का स्रोत डाली रजहरा, यह भी जो है एक लौह उत्पादक क्षेत्र है डाली रजारा, विकल्प संख्या डी इसका सही उत्तर होगा। निम्नलिखित दर्रों को उनके स्थानों से जोड़कर सही उत्तर का चुनाव। जोजिला और बुर्जिल और जोजिला ये जम्मू कश्मीर में है। बारालाचा और शिपकिला उत्तर प्रदेश में नहीं, शिपकिला जो हिमाचल प्रदेश में तो गलत होगा। थागला ये उत्तराखंड में है तो तीसरा भी गलत है। नाथुला और जलेपला सिक्किम में तो चौथा सही है, यानी कि एक और चार सही है, लेकिन यहाँ पूछा है कि जोड़ में कौन सा नहीं है, तो जो गलत होगा वही इसका सही उत्तर होगा, यानी कि दो और तीन, तो दो और तीन विकल्प संख्या सी में जो है, तो इसका सही उत्तर विकल्प संख्या सी होगा। अगला है पच्चीस क्वेश्चन संख्या, भरतपुर में स्थित पक्षी अभ्यारण्य राष्ट्रीय उद्यान का नाम। भरतपुर में जो है केवलादेव घाना राष्ट्रीय उद्यान भरतपुर राजस्थान में है। यहाँ पे प्रवासी पक्षियाँ भी जो है ठंडी के सीजन में आती हैं, क्योंकि अगर हम ध्रुवीय प्रदेशों में देखें तो वहाँ बर्फ़ जम जाती है, तो इसलिए इनका जो प्रवास होता है, तो यहाँ से इस तरीके से ये क्वेश्चन सही होता है। अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ेंगे कि भारत भारत की राष्ट्रीय आय का आकलन करने वाली सीएसओ यानी कि केंद्रीय सांख्यिकी संगठन उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में इसकी स्थापना हुई थी। इसके पूर्व में राष्ट्रीय आकलन समिति भी बनाई गई थी, पीसी महालनोबिस की अध्यक्षता में उसने किया था। उन्नीस सौ इक्यावन से सीएसओ के द्वारा किया जा रहा। सेवा क्षेत्र का दूसरा नाम, सेवा क्षेत्र का दूसरा नाम जो तृतीय क्षेत्र होता है, और इसके माध्यम से प्रथम और द्वितीय क्षेत्र की सहायता किया जाता है, जिससे उत्पादन को बढ़ावा दिया जा सके। इसको भी इकोनॉमिक्स के लेक्चर में हम लोगों ने बहुत ही विधिवत ढंग से जो है चर्चा किया हुआ था। अगर आप लोगों ने जो है पेट का जो सीरीज स्टार्ट किया गया था ReEducation IAS academy channel पर, अगर आप लोगों ने देखा होता तो यह क्वेश्चन पूरी तरीके से सही हो जाता। अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ेंगे। श्वेत क्रांति के जनक डॉक्टर वर्गीस कुरियन, इसमें कोई शक नहीं। ये भी सवाल को हम लोगों ने जो है दुग्ध विकास में के लेक्चर में जो पढ़ाया हुआ था, विकल्प संख्या सी। और उनतीस, किसके बढ़ने के फलस्वरूप निजी निवेश में वृद्धि की संभावना अधिक होगी? व्यक्तिगत कर अगर होगा तो व्यक्ति की बचत कम होगी तो नहीं होगा। नई पूंजी पर अनुमानित प्राप्ति ये हो सकता है। आ, शेयरों की कीमत अगर वृद्धि होगी तो भी नहीं होगा निवेश, ब्याज दर भी अगर बढ़ेगा तो भी नहीं होगा, यानी कि विकल्प संख्या बी इसका जो है सही ये आंसर होगा, विकल्प संख्या बी इसका सही आंसर होगा। अगले क्वेश्चन, भारत में संविधान में लिखित क्या राज्य सूची में सम्मिलित नहीं है? राज्य सूची में दंड प्रक्रिया, जेल कानून, पुलिस दंड प्रक्रिया यह समवर्ती सूची का विषय है, और दंड प्रक्रिया संहिता उन्नीस सौ तिहत्तर ईस्वी के अंतर्गत जो भारतीय व्यवस्था में सम्मिलित किया गया, जिसे सीआरपीसी यानी क्रिमिनल प्रोसीजर कोड भी कहा जाता है, तो सीआरपीसी उन्नीस सौ तिहत्तर ईस्वी में आई और यह जो है समवर्ती सूची का विषय है, और जो नहीं है वही इसका सही उत्तर यानी कि विकल्प संख्या ए इसका सही उत्तर होगा। अगला है, निम्नलिखित में से क्या भारतीय संविधान की मुख्य विशेषता नहीं है? लिखित संविधान है, शक्तियों का वितरण है, प्रतिबद्ध न्यायतंत्र, अर्धसंधीय संरचना। इसमें सी विकल्प सही होगा, तो क्योंकि यद्यपि भारत में संघात्मक शासन प्रणाली है, लेकिन विकल्प संख्या डी को भी यहाँ पे आ, सही आ, माना जाएगा, क्योंकि भारत में कुछ लक्षण ऐसे हैं जो कि विशेष परिस्थितियों में आपातकाल के समय में एकात्मकता की तरफ झुक जाता है, इसीलिए इसे जो है अर्धसंघीय व्यवस्था कहा जाता है। अर्थात गलत जो है वही इसका सही होगा, क्योंकि नहीं पूछा है तो विकल्प सी सही उत्तर होगा।
अगला सवाल हम लोग, भारत में आर्थिक सुधार उन्नीस सौ इक्यानवे के दौरान प्रधानमंत्री कौन थे? भारत में आर्थिक सुधार उन्नीस सौ इक्यानवे के दौरान प्रधानमंत्री कौन थे? तो इसका सही उत्तर डी पी वी नरसिम्हा राव थे और डॉक्टर मनमोहन सिंह भी उनसे जुड़े हुए व्यक्ति थे जिन्होंने बहुत महत्वपूर्ण भूमिका अदा की थी। अगला सवाल हम लोग देखेंगे कि भारतीय संविधान का कौन सा जो है ग्राम पंचायतों के गठन के लिए निर्देशित करता है? भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद राज्य ग्राम पंचायतों के गठन, तो ये चालीस में है, इसमें कोई समस्या नहीं। त्रिस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था बलवंत राय मेहता, अशोक मेहता ने जो है द्विस्तरीय बनाया था, तो ये नहीं होगा। उन्नीस सौ छप्पन सत्तावन के आ, आ, समय में जो है बलवंत राय मेहता समिति का गठन किया गया था त्रिस्तरीय ढांचा के लिए। निम्नलिखित में से क्या भारतीय नागरिकों को आर्थिक न्याय प्रदान करता है? नीति निदेशक तत्व, क्योंकि इसके द्वारा जो है आर्थिक लोकतंत्र की स्थापना की गई है। संविधान का जो लेक्चर अपलोड किया गया था उसमें इसको बहुत ही विधिवत तरीके से हम लोगों ने बताया था। छत्तीस क्वेश्चन संख्या छब्बीस छत्तीस पर हम लोग देखेंगे कि प्रतिरोध की एसआई इकाई क्या है? तो प्रतिरोध की एसआई इकाई ओम होता है, यानी विकल्प संख्या सी इसका सही है। नींबू का खट्टा होना ये जो है साइट्रिक एसिड विकल्प संख्या डी, क्योंकि फार्मिक एसिड लाल चींटी से और एसिटिक एसिड सिरका में पाया जाता है। अगला है अड़तीस, कर्कट जनक रसायन होता है कैंसर से, इंग्लिश में इसको हम लोग कार्सिनोजेनिक कहते हैं। कार्सिनोजेनिक सी से कैंसर, सी से कार्सिनोजेनिक, तो याद करने के पॉइंट ऑफ व्यू से आवश्यक है। उनतीस में त्वचा की ऊपरी सतह क्या कहलाती है? उनतालीस में लिखा हुआ है कि त्वचा की ऊपरी सतह क्या कहलाती है, तो त्वचा की ऊपरी सतह जो है वो अधिचर्म एपिडर्मिस कहलाता है। एंडोडर्मिस तो होगा नहीं क्योंकि अंदर का हो जाएगा, तो इसलिए विकल्प संख्या सी यहाँ सही उत्तर होगा। बिजली का प्रवाह सर्किट में कब बंद होता है, यह एक विशिष्ट सवाल था, लोगों के लिए परेशान करने वाला था। तो अभी तक जो है एग्जाम कंडक्टिंग बॉडी के द्वारा जो आंसर की जारी किया गया उसमें विकल्प संख्या सी इसका सही उत्तर लगाया गया है। अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ेंगे कि इकतालीस में ये मैथमेटिक्स से है, व्याख्या करने वाला है। खैर हम यहाँ पे आंसर को जो है हल कर देते हैं। विकल्प संख्या डी यानी कि तीन सौ इसका सही उत्तर होगा। अगले में बयालीस में क्वेश्चन संख्या बयालीस में बी होगा उन्नीस बटा बत्तीस। और अगला होगा एक शहर की जनसंख्या चार परसेंट वृद्धि हो जाती है परंतु स्थानांतरण के कारण से आधे प्रतिशत वार्षिक घट जाती है, तो इसका उत्तर एग्जैक्ट क्या होगा, यानी कि इसका सही उत्तर दस दशमलव आठ होगा, विकल्प संख्या ए सही है। और अगला जो है वो under root bracket one plus twenty seven upon one sixty nine is equal to under bracket one plus x by thirteen है, तो एक्स का मान, तो देन द वैल्यू क्या होगा, इस तरीके से ये सवाल चौवालीसवां पूछा गया है। तो इसका उत्तर जो है डी यानी कि एक सही उत्तर होगा। अगला पैंतालीस है कि तेरह परिणामों का औसत अड़सठ है, पहले सात का औसत तिरसठ है, आखिरी सात का औसत सत्तर है, तो सातवें का परिणाम जो है क्या होगा, ये डी होगा यानी कि सैंतालीस। अगला छियालीस में गजबदन का जो है पर्यायवाची है, गजबदन का पर्यायवाची जो है वो गणपति के लिए जो है आता है, गणेश के लिए, तो ये इसका पर्यायवाची कांटों से भरा हुआ जो है कंटकाकीर्ण शब्द समूह के लिए एक शब्द से है, इसको भी पढ़ाया जा चुका है। अड़तालीस में दूध का दूध पानी का पानी होना, यानी कि पूरी तरीके से किसी मामले का स्पष्ट होना, यानी कि उचित निर्णय लेना, विकल्प संख्या ए इसका सही उत्तर होगा।
उनचास में शुद्ध वर्तनी जो है बहिष्कार, तो विकल्प संख्या बी इसका सही उत्तर होगा। ऐसे सवालों को जल्दबाजी में करने पर गलत होता है। यहाँ पे बार बार भी बताया गया है कि इस ऐसे सवालों को हल करने के लिए आपको चारों विकल्प जरूर पढ़ना चाहिए। क्वेश्चन संख्या पचास, निम्न में से जो है तीक्ष्ण का विलोम क्या होगा? कुंठित, त्यागी, तृष्णा, तीव्र। यद्यपि इसमें तो कोई भी बहुत स्पष्ट नहीं है और ऐसे ही सवाल यहाँ पर विवाद उत्पन्न करते हैं, लेकिन त्यागी, तीव्र और तृष्णा तो पूरी तरीके से गलत है, तो कुंठित हम लगा सकते हैं, लेकिन फिर भी तीक्ष्ण का जो एग्जैक्ट और सही तरीके से अगर देखा जाए शुद्ध जो विलोम होगा वो तीक्ष्ण का कुंद होता है, लेकिन यहाँ पे कुंद कोई नहीं है, लेकिन कुंठित को हम लगा सकते हैं। यद्यप कुंठित का जो शाब्दिक अर्थ है वो ये है कि किसी विषय से अरुचिकर ढंग से और पसंद न आने पर उस विषय से पूरी तरीके से जो है मन का विचलित हो जाना ही कुंठित कहलाता है। लेकिन फिर भी हम विकल्प ए को यहाँ पे लगाएंगे, लेकिन ऐसे सवाल जो है किसी न किसी रूप में विवाद पैदा करते हैं। अगले सवाल को हम लोग देखेंगे। ये फिफ्टी वन से लेकर के फिफ्टी थ्री तक के जो क्वेश्चंस हैं वो पैसेज पर आधारित हैं, तो पैसेज को पढ़ने की आवश्यकता नहीं है, केवल हम आंसर भी दिखाते हैं यहाँ पे, बाकी पैसेज आप लोग अपने तरीके से देख लीजिएगा। फिफ्टी वन में the author jump jumped out of the bed because, इसमें विकल्प बी होगा, a cold breeze blew past his face, यानी कि एक ठंडी हवा उसके चेहरे से गई, विकल्प संख्या बी यहाँ पे राइट आंसर होगा। फिफ्टी टू में हम देखते हैं which one of the following did author do first, तो इसमें क्लाइंबिंग इनटू बेड होगा, विकल्प संख्या जो है यहाँ पे सी जो इसका सही उत्तर होगा, विकल्प संख्या जो सी इसका सही उत्तर होगा, और विकल्प संख्या सी इसका सही उत्तर होगा। और फिफ्टी थ्री में देख लेते हैं, the author sat peering into the darkness because he was afraid, वह डरा हुआ था, विकल्प ए इसका सही होता। और फिफ्टी फोर में give antonyms for the following word, keen का डल होगा, और give synonyms for the following word pride, synonyms मतलब जो है समान होता है, तो uh, इसका बी उत्तर जो है सही होगा, डिग्निटी। और छप्पन पर उस शब्द का चयन किया जो बाकी से मेल नहीं खाता, पादरी, मुनि और नन, धर्म संघिनी, ये तीनों जो है धर्म से रिलेटेड हैं, कहीं ना कहीं मंदिर, मस्जिद, मठ और इस तरीके से पूजा स्थलों से संबंधित है। सूरवीर सेना से है, तो विकल्प संख्या सी इसका डिफरेंट होगा। अगला है किसी निश्चित कूट शब्द के लिए जो है कोड लिखा गया है, तो इसी तरीके से दूसरे कोड के लिए क्या लिखा जाए ये चीज़ जो इसमें बताया गया, तो सी इसका सही उत्तर होगा। ए डी और लास्ट में जी ए है, तो इसको आप लोग अगर कोड सेट करेंगे तो यही विकल्प संख्या सी इसका सही उत्तर होगा। एक आदमी ने एक महिला की तरफ से कहा कि तुम्हारी माँ के पति की बहन मेरी बुआ है, वह महिला उस आदमी से किस प्रकार संबंधित। ऐसे सवालों को हल करने के लिए आप निश्चित तौर पर अपने परिवार में ही इस प्रश्न को आ, सेट करने का प्रयास कीजिए, उत्तर आपको खुद ब खुद मिल जाएगा। यहाँ पे बहन है, फिर भी वहाँ पे लड़की ना कह करके उसने एक महिला कहा है, तो इस आधार पर ही जो है वो आपको कंफ्यूज करने का प्रयास करता है। तो ऐसी स्थिति में आप धैर्य बना करके अपने परिवार में ही जो किसी सदस्य पर इसको अप्लाई करें तो ये उत्तर जो है इसका सही होगा, तो बहन इसका सही उत्तर होगा। उनसठ में लोग देखेंगे दिए गए जो विकल्पों में से संबंधित शब्द का चयन कीजिए। दिए गए विकल्पों में से संबंधित शब्द का चयन कीजिए। कुत्ता रेबीज, यानी कि कुत्ते के काटने से रेबीज, तो मच्छर के काटने से जो मलेरिया, यानी कि विकल्प बीस इसका जो है सही आंसर होगा। अगला सवाल हम लोग देंगे, भारत के उस राज्य का नाम बताइए जिसने अपने सभी निवासियों को स्वास्थ्य, राजस्थान, इसमें भी आधा सा उसमें भी आधा सा। याद करने का तरीका, आप जब जीएस आप करंट अफेयर्स पढ़ेंगे तो आप इस पॉइंट आप भी को ध्यान में रखेंगे। आरबीआई के द्वारा भुगतान तंत्र को प्रतिबंध लगाया गया है, यानी कि इसमें जो है मास्टर कार्ड को जो है लगा दिया गया, विकल्प डी इसका सही आंसर होगा। योग के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए जो है नमस्ते योग आयुष मंत्रालय, विकल्प बी इसका सही उत्तर है। और यदि अट्ठारह फरवरी दो हज़ार पाँच को शुक्रवार है तो अट्ठारह फरवरी दो हज़ार सात को क्या होगा, ये डी होगा, रविवार इसका सही उत्तर होगा। ये चौंसठ में है, क्वार्टर के लिए सुकन्या समृद्धि योजना की ब्याज दर ये सात दशमलव छः, यानी कि विकल्प डी। एक और चीज़ इंपॉर्टेंट है सुकन्या समृद्धि के संदर्भ में कि ये बालिकाओं के दस वर्ष की उम्र तक खाते खुलाए जिसमें खोले जाते हैं। और सबसे बड़ी बात यह है कि इनको जो शादी और विवाह के समय में इनके खाते से पैसा आहरित किया जाता है। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ यही है कि भारत में जमा की गई विभिन्न प्रकार के धनराशियों पर सबसे ज़्यादा ब्याज दर सुकन्या समृद्धि योजना पर दिया जाता है। इसके बाद जीपीएफ अकाउंट और पीपीएफ अकाउंट पर है, जहाँ की वर्तमान समय में सात दशमलव एक प्रतिशत की दर से ब्याज दर दिया जा रहा है। अगला क्वेश्चन नंबर पैंसठ, भारतीय सेना ने कश्मीर में अपने एक फायरिंग रेंज का नाम बॉलीवुड अभिनेत्री विद्या बालन के नाम पर रखा, विकल्प संख्या ए इसका सही उत्तर है। अगला 2021 के लिए किस देश का पासपोर्ट विश्व का सबसे शक्तिशाली पासपोर्ट जापान का है। पैरा ओलंपिक्स, अगला क्वेश्चन 2021 में भारतीय ध्वज ध्वजवाहक के लिए नामित किया गया है मरियप्पन थंगवेलु, विकल्प संख्या सी इसका सही उत्तर होगा। अगला सवाल हम लोग देखते हैं, वैश्विक शांति सूचकांक हमेशा से आइसलैंड पहले स्थान पर है, एकदम जो है उत्तर की तरफ जो है ध्रुवीय क्षेत्रों में स्थित बहुत ही शांति प्रिय देश, यानी कि वैश्विक शांति सूचकांक में पहला स्थान आइसलैंड, काफ़ी कई वर्षों तक इसका जो है पहला स्थान बना रहा। कौन से राज्य के मुख्यमंत्री दलित सशक्तिकरण योजना को लागू किए, तो विकल्प संख्या डी यानी कि तेलंगाना है। अगला सवाल, निम्न में से किस देश को थंडर ड्रैगन की भूमि के नाम से जाना जाता है? तो ये भूटान इसका जो है सही उत्तर है। अगला है इकहत्तर, रियाद किस देश की राजधानी है? रियाद किस देश की राजधानी? सऊदी अरेबिया की राजधानी है। और ये भी बहुत ही संक्षिप्त लेक्चर हम लोगों ने राजधानी पर लिया था और एशिया उसके आसपास पड़ोसी देशों की राजधानी याद हम लोगों ने किया था और उसी के आधार पर इस देश की राजधानी अपने आप स्वतः निकल आता है। तो अगर आप लोगों ने लेक्चर देखा होता तो ये क्वेश्चन सही हो जाता वहाँ पे। ReEducation IAS academy channel पर हम लोगों ने इसे पहले ही दिखा दिया है। बहत्तर पर है तमिलनाडु विधानसभा का चुनाव डीएमके यानी कि द्रविड़ मुनेत्र कड़गम, एक और पार्टी से निकली हुई एडीएमके एआईडीएमके के नाम से ऑल इंडिया द्रविड़ मुनेत्र कड़गम है। फिलहाल विधानसभा चुनाव इक्कीस का चुनाव डीएमके जीता। तिहत्तर क्वेश्चन संख्या तिहत्तर, राज्यसभा के चुने गए सदस्यों का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? तो राज्यसभा के कार्यकाल जो छः वर्ष होता है और राज्यसभा का कार्यकाल नहीं होता है, वो अस्थायी सदन है। इसको भी हम लोगों ने लेक्चर में पढ़ाया है।
चौहत्तर में विश्व में संयुक्त राष्ट्र दिवस, ये भी हम लोग लोगों ने जो दिवस में बहुत ही बेहतर ढंग से जो है ग्रुपिंग के माध्यम से तिथियों को याद किया था। तो चौबीस अक्टूबर राष्ट्रीय संयुक्त राष्ट्र दिवस मनाया गया था। अगर आप लोगों ने लेक्चर देखा होता जो है विजेता बैच में तो आपको जो है ReEducation IAS academy में जानकारी मिलती, तो ये वहाँ पे भी पढ़ाया जा चुका है। पचहत्तर में अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय कहाँ स्थित है? The Hague में, इसमें कोई समस्या नहीं। खजुराहो जो है मध्य प्रदेश में स्थित है, खजुराहो की मूर्तिकला के लिए फेमस है। सतहत्तर में क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का निम्न में से कौन सा राज्य सबसे छोटा है? सिक्किम जो है वो जनसंख्या के लिहाज से, जबकि क्षेत्रफल के लिहाज से जो गोवा आपका जो सही आंसर होगा। अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ेंगे कि निम्न में से कौन सी एक हरित गृह गैस नहीं है? सी एफ सी तो सबसे बड़ी, कार्बन डाइऑक्साइड बहुत, मीथेन तो है ही, तो सी यानी कि नाइट्रोजन नहीं है। अर्जुन पुरस्कार दिए जाते हैं, ये खेल के क्षेत्र में उत्कृष्ट प्रदर्शन के लिए दिया जाता है। और इसी के साथ एक और है प्रश्न जो द्रोणाचार्य पुरस्कार, बेसिकली वो जो है किसी भी व्यक्ति को उसके जीवन काल में जो है कोच के क्षेत्र में जो है सबसे बेहतर प्रदर्शन करने के लिए जी दिया जाता है। तो अर्जुन पुरस्कार और द्रोणाचार्य पुरस्कार अक्सर पूछा जाता है, तो दोनों को आप जान लीजिए। प्रसिद्ध अस्सी क्वेश्चन नंबर अस्सी है, प्रसिद्ध नव कालेवरा उत्सव इनमें से संबंधित है। तो ये बता दें हम आपको कि उड़ीसा है, उड़ीसा में जगन्नाथ मंदिर से संबंधित एक प्राचीन उत्सव नल कावेर नव कालेवरा है, तो इसी से संबंधित ये सवाल जो पूछा गया है। अगला जो है क्वेश्चन आपके इक्यासी से लेकर के पचासी के बीच में है, तो ये आपको इसी गद्यांश पर आधारित है। इसका उत्तर देखना है कि उपर्युक्त गद्यांश के लेखक ने मुख्य रूप से क्या बताया है। तो यहाँ पर यह देखना है कि महात्मा गांधी के नेतृत्व के संदर्भ में जो है आंदोलन में कैसा रोल था, तो इसके बारे में जो बताया गया है। अगला सवाल हम लोग देखते हैं कि उपयुक्त गद्यांश के लेखक का क्या उद्देश्य था। भारतीय स्वतंत्रता संग्राम की विशेषताओं को बताना, विकल्प संख्या सी, धर्मनिरपेक्षता का तात्पर्य सभी धर्मों का आदर और राज्य का अपना स्वयं का धर्म न होना। कैसे माना जाए कि हमारा स्वतंत्रता संग्राम जनतांत्रिक था, क्योंकि इसमें सभी धर्म जाति वर्ग के लोग शामिल थे, विकल्प ए है। उपयुक्त गद्यांश का प्रयुक्त अस्पृहणीय शब्द का तात्पर्य क्या है, तो या शब्द जहाँ पे लगा रहेगा उसके पूर्व में अगर जो है ई का मात्रा होगा तो योग्य से होता है। यहाँ पे दो शब्द योग्य वाले हैं, त्याग योग्य, तो त्याग योग्य का मतलब त्याज्य होता है, लेकिन वो है नहीं या आता, लेकिन इसमें जो है प्राप्त करने योग्य विकल्प संख्या डी इसका सही उत्तर होगा। पुनः जो है आपकी छियासी से नब्बे तक का भी विकल्प जो है क्वेश्चन वो इसी तरीके से आधारित है गद्यांश को, इसे पढ़ करके आंसर आपको देना है। तो हम आगे इसको जो है देखते हैं। छियासी क्वेश्चन संख्या छियासी, वैज्ञानिक दृष्टि का अपेक्षाकृत अभाव होता है, तो ये साहित्य शास्त्री में नहीं होता, बाकी सब में तो साहित्यकार चिकित्सक वैज्ञानिक तो होते ही हैं। मानव शरीर को यंत्रवत कहा गया है क्योंकि मानव शरीर विविधता की सृष्टि के अनुपम अवयव रूपी पुंजों के विकृत होने से शरीर यंत्रवत निष्क्रिय हो जाता है, तो उसी तरीके से इसलिए यंत्रवत कहा गया। सही है। शल्य चिकित्सा द्वारा स्वीकार की गई दायित्वपूर्ण चुनौती, तो ये बेसिकली अंग प्रत्यारोपण यानी कि ह्यूमन जो ट्रांसप्लांट होता है उसके लिए है, तो ये विकल्प संख्या बीस का सही उत्तर होगा। नवासी में अनुच्छेद में प्रयुक्त निरामय शब्द जो है क्या है, वो स्वस्थ के लिए बताया गया है। नब्बे क्वेश्चन संख्या नब्बे को मानव को सृष्टि का लघु रूप क्यों माना गया, क्योंकि जो व्यक्ति सोचता है वही सृष्टि में घटित होता है, विकल्प संख्या डी इसका सही उत्तर होगा। अगला जो है इक्यानवे से लेकर के पंचानवे आपके जो है सारणी पर आधारित है तो हम इसको थोड़ा सा हल करेंगे। उत्पादन में पिछले वर्ष की तुलना में वर्ष के दौरान अधिकतम वृद्धि हुई है, तो पिछले वर्ष की तुलना में जो अधिकतम जो वृद्धि हुई है उस पर आधारित ये जो है सवाल है। तो इसका इसका सही आंसर जो है वो डी होगा। इक्यानवे में जो है सही आंसर जो है वो डी यानी कि 2013 और 14 होगा। अब आ, हम देखते हैं कि प्रथम तीन वर्ष के दौरान औसत उत्पादन कितना था। तो प्रथम तीन वर्ष के दौरान औसत उत्पादन विकल्प संख्या बी यानी कि 48 एमटी रहा है। और तिरानवे में सीमेंट का अधिकतम उत्पादन ह्रास हुआ। सीमेंट का अधिकतम उत्पादन ह्रास, अधिकतम उत्पादन ह्रास जो है ये अधिकतम सीमेंट का यानी कि तिरानवे में सीमेंट का अधिकतम उत्पादन दर्ज हुआ है। तो सीमेंट का अधिकतम उत्पादन विकल्प संख्या सी यानी कि चौदह और पंद्रह के बीच में रहा है। तो इसका उत्तर जो है विकल्प संख्या सी होगा। अगला सवाल हम लोग देखते हैं। अगला है कि 2011-12 के दौरान उत्पादन वृद्धि प्रतिशत पिछले वर्ष की तुलना में था इकतीस दशमलव आठ, विकल्प संख्या जो है डी इसमें जो है सही आंसर होगा। उत्पादन अधिकतम स्तर तक इस वर्ष जो घटा, उत्पादन अधिकतम इस वर्ष घटा यानी कि ये पंद्रह सोलह विकल्प संख्या सी इसका सही उत्तर होगा। अगला जो है हम लोग देखेंगे कि सभी वर्षों के लिए ये जो है छियानवे से लेकर सौ तक जो इस डायरेक्शन पर दिया गया है, ये दंडारेख है, इस पर हम आधारित है। सभी वर्षों के लिए वर्ष दर एक्स की आयात की वृद्धि का औसत है। इसमें उत्तर जो है दिखाना है कि छियानवे में सभी वर्षों के लिए वर्ष दर वर्ष 2000 वर्ष एक्स के आयात की वृद्धि का औसत इसमें क्या है, तो इसका सही उत्तर जो है वो डी होगा 260। और इसी तरीके से जो है सत्तानवे में विगत कितने वर्षों तक एक्स का औसत उत्पादन एक्स के औसत उत्पादन से जो है अधिक था, तो ये दो वर्ष होगा। और अट्ठानवे में है दोनों के वर्षों में अंतर पूछा है तो इसमें भी जो है दो होगा। निन्यानवे में जो है पूछा है कि 2018-19 के दौरान एक्स के आयात में प्रतिशत वृद्धि सभी वर्षों के एक्स के आयात के उसके औसत से कितनी है, तो इसका जो सही आंसर होगा वो चौंसठ दशमलव तीन आठ है। और इसी तरीके से वर्ष 2014-15 से 15-16 के दौरान एक्स के आयात में वृद्धि प्रतिशत है, यहाँ पर प्रतिशत ना पूछ करके वृद्धि प्रतिशत जो है पूछा है, तो इसका सही आंसर जो है वो तैंतीस दशमलव तीन तीन होगा। तो इस तरीके से जो है ये हम लोगों ने सेकंड शिफ्ट के बी सीरीज के आंसर को व्याख्या सहित अपलोड किया। आप लोग अपना मिलान कर लीजिए और ये देखिए कि कितना है और अपना कमेंट करके भी बताइए कि कितने कितने क्वेश्चन सही हैं, तभी इससे एक एग्जैक्ट जो है कट ऑफ के बारे में अनुमान लगाया जा सकेगा। तो बस इतना ही लेक्चर के आज के इस लेक्चर में इस टॉपिक के बारे में। पुनः हम जस्ट ही अगला विकल्प संख्या जो है यानी कि अगले सीरीज सी को जो है लेकर के आ रहे हैं। तब तक के लिए आप बी वाले जितने भी कैंडिडेट हैं वो इससे जो है मिलान करना सुनिश्चित करें।